दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कवई मछली पालन के बारे में। दोस्तों बहुत सारे भाई बोल रहे थे कि हमें कवई मछली पालन के बारे में जानकारी दीजिए, तो आज का हमारा टॉपिक है कि कवई मछली पालन कैसे करें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों भारत में हर अलग-अलग जगहों पर इसे अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि हमारे नॉर्थ एरिया हो गए, बिहार, यूपी, ये सब में कवई नाम से जाना जाता है। बहुत भाई इसे Vietnam कोई के नाम से जानते हैं और बहुत लोग इसे climbing perch के नाम से जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने वीडियो को। दोस्तों आपको कैसा तालाब चाहिए कवई मछली पालन के लिए? तो कवई बहुत ही सेंसिटिव मछली होती है, मतलब जितने भी छोटी मछलियाँ हैं जिनका वेट बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ पाता है, जैसे कि सिंघी हो गया या कवई हो गया, ये सब मछलियाँ जो है बहुत सेंसिटिव होती है। तो आपको इन मछलियों को पालन करने के लिए आपको बहुत ही सावधानियाँ बरतनी है। तो कैसे करें इसका पालन? आप इसका पालन सीमेंट टैंक में भी कर सकते हैं, बायोफ्लॉक में भी कर सकते हैं, आरएएस में भी कर सकते हैं और आप नेचुरल तालाब में भी इसका पालन कर सकते हैं। तो बात करते हैं पहले नेचुरल तालाब की। तो नेचुरल तालाब में आप आ, इसका पालन कर सकते हैं। आपको नेचुरल तालाब में जैसे कि आधे एकड़ का तालाब लेकर चलते हैं तो आप उसमें 2000 से लेकर 3000 तक कवई मछली का बच्चा आप उसमें स्टॉक कर सकते हैं। अब बच्चा स्टॉक करना है तो बच्चा हमें कितने लाइन का चाहिए, कितने लाइन का बच्चा हम मंगवाए, तो कितने लाइन का मंगवाए और क्या सावधानियां बरतनी चाहिए बच्चे को मंगवाते समय, तो उस पर भी बात करते हैं। तो दोस्तों आप 2000 लाइन तक का बच्चा मंगवा सकते हैं या 1000 लाइन तक का ही बच्चा आप मंगवा सकते हैं, लेकिन ये कोशिश करें कि मैंने पहले ही बताया कि बहुत ही सेंसिटिव मछली होती है, तो आपको बहुत सावधानियां रखनी है। बच्चा लाते समय आपको ये सावधानी रखनी है कि आपको एक पैकेट में गैस भर के जो पैकेट देती है उस पैकेट में आप ज़्यादा से ज़्यादा 300 ग्राम तक बच्चा उसमें रखवाएं। 1000 लाइन का या 2000 लाइन का 300 ग्राम एक पैकेट में, बस 300 ग्राम बच्चा ही रखवाएं। चाहे आप जितना भी पैकेट लाएं उससे मतलब नहीं है। अब क्यों 300 ग्राम तक का बच्चा रखवाना है? क्योंकि बच्चा 1000 लाइन का होगा वो छोटा होगा, लेकिन अगर आप ज़्यादा रखवा देंगे, जैसे एक के जी एक पैकेट में अगर रखवा देते हैं तो वो मछलियों में कांटा रहता है कवई मछली में, तो एक दूसरे को वो नुकसान कर सकती है, तो आपको मोर्टिलिटी चली जाएगी। बहुत सारे मछलियाँ आपके फार्म तक आते आते एक दूसरे को नुकसान पहुँचा देगी और बहुत की मोर्टिलिटी मतलब बहुत मर जाएँगी उसमें से। तो आपको करना है कि कम से कम एक पैकेट में कम से कम बच्चा को सीड सप्लायर से अपने फार्म तक लाएँ। अब जब बच्चा आपके पास सही सुरक्षित आ गया, तब आपको क्या करना है कि अगर आप सीमेंट टैंक में या आरएस में या बायोफ्लॉक में कल्चर करना चाह रहे हैं कवई का, Vietnam कोई का, तो आपको करना है कि पहले बच्चा को लाकर आपको सादे पानी में रखना है। सादे पानी का मतलब ये हो गया कि उस पानी में पहले से, मतलब जैसे हम फूड प्रिपरेशन करते हैं बायोफ्लॉक के लिए, तो हम लोग बहुत कुछ पानी में डालते हैं। तो आपको क्या करना है कि सिर्फ सादे पानी में उसको बच्चे को डालना है पंद्रह दिन तक। अब जब आप पंद्रह दिन तक उसको सादे पानी में रखेंगे तो आपको ऊपर से फीडिंग, सप्लीमेंट्री फीडिंग कराना है, मतलब कि फैक्ट्री मेड फीड, बहुत ही छोटा, मतलब एक एम एम का फीड आपको चाहिए होगा उसको फीडिंग कराने के लिए। आप चाहें तो आप पानी में पोटेशियम परमैंगनेट भी घोल सकते हैं बच्चा रखने से पहले। तो आपको पंद्रह दिन तक बच्चा उसमें कवई मछली का रखना है और जैसे कि मैंने बताया कि आपको सप्लीमेंट्री फीडिंग कराना है। दोस्तों, ये तो बात हो गई आरएस या सीमेंट टैंक में अगर आप करते हैं या बायोफ्लॉक में, लेकिन अगर आप तालाब में करना चाह रहे हैं, नेचुरल पॉन्ड में करना चाह रहे हैं तो कैसे करें? तो जैसे कि मैंने बताया कि आधे एकड़ का तालाब है आपका, तो उसमें आप तीन हज़ार बच्चा तक आप स्टॉक कर सकते हैं। एक हज़ार लाइन का बच्चा या दो हज़ार लाइन का बच्चा आप तीन हज़ार बच्चा उसमें आप स्टॉक कर सकते हैं। और इसमें करना क्या है कि जैसे कि आप लोग आईएमसी और कार्प करते हैं, उसी प्रकार से इसकी भोजन प्रबंधन आपको करना है। इसमें कोई भी अलग से नहीं करना है। जैसे आप आईएमसी और कार्प का भोजन प्रबंधन करते हैं, वैसे कवई मछली का भी आपको भोजन प्रबंधन करना है। लेकिन इस मछली को आपको अलग से भोजन देना पड़ेगा और अलग से प्रोटीन या कोई भी प्रोबायोटिक आपको जो आपके पास मौजूद हो वो आपको देना ही पड़ेगा, क्योंकि ये मछलियाँ बहुत सेंसिटिव होती है और इसके लिए इसको बहुत ही अच्छा ग्रोथ चाहिए होता है और इन्हें भूख भी बहुत लगती है। तो आपको फीडिंग पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। तो दोस्तों, ये सब कुछ जानकारी है और पॉन्ड कल्चर ही अच्छा माना जाता है इसके लिए। आप अगर सीमेंट टैंक में करते हैं या बायोफ्लॉक में, तो जो भाई करते हैं वो तो जानते होंगे कि इसका मोर्टिलिटी उसमें थोड़ा जब बच्चा रखते हैं उसके बाद होने लगता है। तो मोर्टिलिटी आपको नेचुरल तालाब में बहुत कम मिलेगा।
और दोस्तों, एक बात का खास ख्याल रखना है कि जिस तालाब में जैसे कि मड बहुत, कीचड़ बहुत हो या नीचे दलदल हो, पैर धंसता हो, दलदल हो, तो उस तालाब में इसका पालन ना करें। ये स्वैम्पी वाटर में उतने अच्छे से नहीं रहती है, क्योंकि एयर ब्रीथिंग फ़िश है तो स्वैम्पी वाटर में उतना अच्छा से सर्वाइव नहीं करती है। तो आपको ऐसा तालाब जो प्लेन हो, उसमें कोई भी मतलब कि दलदल टाइप ना हो, नीचे से मिट्टी पानी भर दे, उसके बाद डायरेक्ट उसमें बच्चा स्टॉक कर देना है। स्वैम्पी मतलब कादो, कीचड़, मड, ये सब उसमें नहीं होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप तालाब में कर रहे हैं तो आपको तालाब में बहुत ही खास ख्याल रखना पड़ेगा इस मछली का, क्योंकि ये बार-बार सांस लेने के लिए ऊपर आती है। तो आपको बर्ड नेट या तालाब के ऊपर से नेट इस आपको लगाना पड़ेगा, क्योंकि जब ये बच्चा रहती है तो बार-बार सांस लेने के लिए ऊपर जब आएगी तो इसमें जो इसकी दुश्मन हो गई, जैसे चिड़िया हो गई या कोई और, तो इसे मतलब उससे खतरा है, तो आपको बर्ड नेट ऊपर से लगाना ही पड़ेगा। कुछ और ख़ास ख्याल ये रखना है कि आपको वाटर का पीएच, अमोनिया ये सब मेंटेन रखना है आपको। अगर बहुत भाई सोच रहे हैं कि हम इसके साथ दूसरे मछली का पालन कर सकते हैं या नहीं, तो आप इसके साथ दूसरे मछली का पालन ना करें, क्योंकि ये आक्रामक मछली होती है। जब ये 200 ग्राम 300 ग्राम की हो जाती है तो तब इसकी आक्रामकता मतलब बहुत ही ज़्यादा आक्रामक हो जाती है, दूसरों मछली को खाने के लिए दौड़ती है। तो आपको दूसरे मछली का पालन, खासकर कार्प मछली का पालन इसके साथ बिल्कुल भी नहीं करना है। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि इसका रेट प्राइस हमें क्या मिलेगा। एट लास्ट हमें इतने कल्चर करने के बाद इसका रेट क्या मिलेगा बाज़ार में। तो आपको रेट जो है इसका हर जगह का अलग-अलग है। हमारे बिहार यूपी का बात किया जाए तो 200 पर केजी या 300 पर केजी में सेल होता है कवई मछली। ये बहुत ही टेस्टी मछली होती है और इसका बहुत ही मार्केट में हाई डिमांड है। तो दोस्तों, आप इस प्रकार से इस मछली का पालन कर सकते हैं। इसकी मोर्टेलिटी जो होती है वो ठंड के दिनों में नहीं होती है। जैसे कार्प जो होती है वो विविध प्रकार के इन्वायरमेंटल कंडीशन को नहीं सह पाती है, लेकिन यह सह लेती है। तो आपको इसके लिए ये नहीं सोचना है कि ठंड के मौसम में इसका मोर्टेलिटी होगा। ठंड के मौसम में इसका मोर्टेलिटी बहुत कम होता है या ना के बराबर होता है। तो दोस्तों, ये सब कुछ जानकारी था कवई मछली पालन के बारे में। जैसे कि बहुत भाई कमेंट कर रहे थे कि बताइए, तो मैंने अपने एक्सपीरियंस से बताया कि ऐसे ऐसे आप कर सकते हैं। अगर कुछ रह गया हो तो आप हमें बता सकते हैं, आप मुझे भी जानकारी दीजिए, क्योंकि मैं भी एक फ़िश फार्मर हूँ। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।